आज मैं आपको एकदम बढ़िया वाली भटूरों की रेसिपी दूंगा। इस रेसिपी से आप लोग भटूरे बनाओगे तो हर एक भटूरा आपका फूलेगा, चाहे आपका भटूरा फट क्यों ना जाए। एकदम परफेक्ट ईस्ट के साथ वाली रेसिपी आज मैं आपको दूंगा। इससे पहले मैंने आपको बहुत बार दही और बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा वाले बताए हैं। यहाँ पे मैंने लिया है चार कप मैदा, एक कप सूजी मैंने ली है यहाँ पे, ठीक है। तीन चार कप मैदा लीजिएगा तो उसके लिए एक कप सूजी काफ़ी हो जाएगी। एक टेबल स्पून भर के या फिर तीन छोटे चम्मच मैंने यहाँ पे ईस्ट लिया है और एक टेबल स्पून ही मैंने यहाँ पे चीनी ली है। इससे मीठे नहीं बनेंगे भटूरे, लेकिन ज़रूरी है। नमक स्वाद के हिसाब से मैंने एक टीस्पून लिया है। इतनी चीज़ें हमको चाहिए होंगी भटूरे के लिए। सबसे पहले हम लोग सूजी को क्या करेंगे, फूलने के लिए रखेंगे। तो सूजी डाल दे एक बर्तन में, नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी डाल दे और अच्छे से मिक्स करके रख दे। सूजी इसी पॉइंट पर अच्छे से फूलेगी तो आटे में डालने के बाद फिर ये पानी नहीं पिएगी और आपका आटा फिर कभी कभी क्या होता है, सूजी बहुत पानी पीते तो बहुत हार्ड आटा हो जाता है, या कभी कभी हम लोग आटा लूज़ रखते हैं कि सूजी फूलेगी तो आटा टाइट हो ही जाएगा, इस वजह से सूजी ज़्यादा नहीं पानी पीती तो आटा बहुत ही लूज़ हो जाता है। तो ये सारे रिस्क हम लोग अवॉइड करेंगे। यहाँ पे हमने चीनी और ईस्ट को डाल दिया, उसके अंदर हमने नीम गर्म पानी डालना है। बस उंगली टच करो तो पता चले कि पानी गर्म है, लेकिन चटका नहीं लगना चाहिए। इसको ढक के हम लोग दस मिनट के लिए साइड पर रखेंगे। सूजी और ईस्ट दोनों भी रेस्ट हो रहे हैं। देखिए सूजी अच्छे से फूल गई है, ऊपर इस प्रकार से बबल आ जाएंगे तो ही आपने इसको यूज़ करना है। अगर इस प्रकार से बबल नहीं आए तो दूसरा वाला ईस्ट ले लीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो हमारा सूजी भी फूल चुका है और ये भी तैयार है ईस्ट का मिक्सचर। अब बड़े से बोल में या परात में जिसमें आप लोग आटा गूंदोगे, मैदा डाल दे, उसमें नमक डाल दे, अच्छे से मिक्स कर ले नमक मैदे के साथ। और सूजी डालना भटूरे में बहुत इंपॉर्टेंट है। फूली हुई सूजी डाल दी, ईस्ट का मिक्सचर मैं पूरा ही डाल रहा हूँ क्योंकि इतना लगेगा ही। मैंने लगभग आधा गिलास पानी से ईस्ट के मिक्सचर को फुला लिया था। अब इसका हमने एकदम सॉफ्ट सा डो बुन के तैयार कर लिया है। बस मैंने मिक्स किया, इसको गूंदते नहीं बैठा हूँ। अब एक दो चम्मच तेल डाल के हम लोग इसको कम से कम चार पाँच मिनट अच्छे से गूंद देंगे। इस पॉइंट पे अच्छे से गूंदना ज़रूरी है। इसको जितना आप ज़्यादा गूंदोगे उतने ही बेटर रिजल्ट्स आएंगे। तो बस चार पाँच मिनट गूंद के ऊपर से तेल लगा के हम लोग इसको कवर करके ये डबल हो जाएगा तब तक हम लोग इसको रख देंगे। एक दो घंटा आपको लग जाएगा। ठंडी है तो ज़्यादा टाइम, गर्मी है तो कम टाइम लगेगा। बस इसको आप लोग बंद ओवन में या किसी भी कंबल में लपेट के भी रख सकते हो, या फिर बाहर छोड़ा तो भी चलेगा, फ्रिज में वगैरह नहीं रखना है इसको, कैबिनेट में रखा तो भी चलेगा। एक डेढ़ घंटे के बाद देखिए अच्छे से आटा डबल हो चुका है और इसकी जाली कितनी बेहतरीन आई है। तो ये हमारा हो गया chole bhature का आटा, भटूरे का आटा, जो बहुत परफेक्ट इससे भटूरे बनते हैं। इससे भटूरे बनाओगे तो फिर मेजरमेंट्स कभी फेल हो ही नहीं सकते आपके। कभी कभी क्या होता है, दही, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, काफ़ी सारी चीज़ें आती है तो उसमें फिर कभी कभार हमारे भटूरे ख़राब बनने के रिस्क होता है, लेकिन ये no risk no fail recipe है। और बस मुट्ठी से आपने देखा मैंने किस प्रकार से आटा तोड़ा। मकसद बस यही हमारा कि जो भी हम लोग लोई ले भटूरे की उस पर कोई भी क्रैक्स नहीं होने चाहिए। तो जिस भी तरीके से आप लोग इसको बनाना चाहो बना ले, और अगर क्रैक्स पड़ रहे हो तो वहाँ पर चिमटा काट ले आटे को, तो क्रैक्स नहीं पड़ेंगे। अब मैंने ये ले लिया है आटा यहाँ पे, और तेल लगाते हुए मैं इसको बेल लूँगा। सूखा मैदा लगा के भी बेल सकते हो, लेकिन हम लोग इसको बहुत हाई फ्लेम पे फ्राई करते हैं ना, तो फिर क्या होता है कभी-कभी कभी कभी नहीं, हर बार ही मैदा फिर तेल में छूट जाते हैं और फिर तेल जलता है, मैदे का धुआँ आता है, फिर भटूरे काले हो जाते हैं और बहुत मेस क्रिएट हो जाते हैं। तो इससे तेल के लिए बेल लीजिएगा। और ये देखिए मैंने किस प्रकार से बेला है, मर्जी आपकी, आपको गोल भटूरे बनाने तो गोल बनाइए, ओवल बनाने तो ओवल बनाइए, या जो शेप के बने बस बना लीजिएगा। भटूरे बनने के बाद हाथों से हर साइड से उसको इक्वल करना बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आपके भटूरे हंड्रेड परसेंट फिर फूलेंगे। कहीं से मोटा पतला रहा तो फिर भटूरा फूलने में दिक्कत आएगी। तेल मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है और जितनी बड़ी कढ़ाई ले सकते हो भटूरे तलने के लिए उतनी बड़ी लीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा अगर जगह मिलती है भटूरे को फूलने के लिए तो भटूरे ईजिली फूल जाते हैं। तेल एकदम अच्छा खासा गर्म होना चाहिए, धुआंधार। दस बारह मिनट के लिए हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म कीजिएगा तेल को। उसके बाद भटूरा डाल दे और हल्के हाथों से आप लोग इसको दबाते हुए अच्छे से फुला लीजिएगा। और ये देखिए आपका एक एक भटूरा फूलेगा इस रेसिपी से जब आप लोग बनाओगे तो। थोड़ा सा अभी हमने तेल थोड़ा सा ना ठंडा था, थोड़ा सा कम गर्म था, फिर भी ये भटूरा फूला है। मैं इसको अभी पलट दूंगा और बस इसके बाद हम लोग इसको दोनों साइड से अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक का सेक लेंगे। अब ये वाइट है थोड़ा सा, तो मैं इसको ये देखिए नीचे के साइड से अच्छे से सिक गया और मस्त फूला है हमारा भटूरा। दोनों साइड से अच्छे से सेक लेता हूँ। अब मैं आपको और एक भटूरा बना के बताता हूँ। मेरा बस चलता तो मैं आपको सारे ही भटूरे फुला के देता, क्योंकि सारे ही भटूरे फूलते हैं, लेकिन फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाता और आप लोग बोर हो जाते। दूसरी ट्रिक ये है कि भटूरे को बिना दबाए आप लोग इसके ऊपर गर्म तेल डालते रहे तो ऐसे भी भटूरे फूल जाते हैं। और ये देखिए हमारा भटूरा फूल गया और यहाँ से देखिए फूट भी गया है ये, लेकिन फिर भी हमारा भटूरा फूला है। तो है ना एकदम परफेक्ट सी रेसिपी। और बस सारे भटूरे इसी प्रकार से सेक लेंगे हम लोग और हमारे बढ़िया से ईस्ट वाले भटूरे बन के तैयार है। बहुत टेस्टी बनते हैं, इसका टेस्ट भी अच्छा होता है क्योंकि इसमें ईस्ट पड़ता है ना खमीर का, तो वो खमीरी टेस्ट इसमें अच्छा होता है। और ये एक भटूरा मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ। ये देखिए दोनों तरफ से जाली है और कितने बढ़िया बने हैं। अब भटूरे क्रिस्पी बनाने हैं या गद्देदार बनाने हैं आपकी मर्जी है। chole bhature की प्लेट इसका रेसिपी नहीं देखा है तो चैनल पर जाके देखिएगा। गाजर मिर्ची का अचार, तंदूरी प्याज, खट्टे आलू, chole bhature सब कुछ शेयर किया हुआ है, एंजॉय कीजिएगा। बहुत बढ़िया ऐसी रेसिपी है। तो कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे इसी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।